हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों, सब कैसे हैं? आज आप सबके लिए मेथी, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और जाड़ों में आसानी से मिल जाती है, तो methi ke parathe कैसे बनाएं वो आपको दिखाते हैं। तो मेथी की पत्तियां चुन चुन करके थोड़ी सी इकट्ठी कर ली है और धोकर रख लिया है। साथ में गेहूं का आटा लिया है और उसमें सिर्फ दो चम्मच बेसन डाल दिया है। आप चाहो तो बेसन को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन बेसन डालने से methi ka paratha बहुत खुश्क और अच्छा बनता है। थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा जीरा, ये सब चीज़ें डालने से उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। सिर्फ इसलिए डाल रहे हैं। थोड़ा सा मिर्चा, लाल मिर्च, ये भी आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, चाहो तो डालो, वो आपकी इच्छा पर है, क्योंकि मिर्ची सब चीज़ में सब लोग पसंद नहीं करते हैं। लेकिन मैं इसको बहुत स्वादिष्ट और चटपटा बनाने के लिए बना रही हूँ, इसलिए इसमें हल्का सा थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाली है, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हींग डाल करके जब आप इस आटे को जो है मारेंगे, बनाएंगे, जब इसका डो लगाएंगे तो बहुत ही अच्छा आपका बन के तैयार होगा methi ka paratha. थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल, और ये है हरी मिर्च स्वाद के लिए, इसको भी डालना है, ये भी ऑप्शनल है। तो जो चीज़ें आप खाते हो वो आप डालिएगा, और जो आप नहीं खाते उसको आप स्किप भी कर सकते हैं, वो भी मिर्चा, क्योंकि वो सब लोग नहीं पसंद करते इसलिए। और ये जो मेथी की पत्तियां चुन के धो के रखी थी ना, इसको जो है ऐसे ही छोटा-छोटा आप चाहो तो इसको काट लो, नहीं तो ऐसे भी डाल सकते हो, क्योंकि इतनी सॉफ्ट होती है ना, ये किसी भी चीज़ में आप मैश करेंगे तो एकदम अच्छे से हो जाती हैं। कोई इसमें दिक्कत नहीं कि आपके मुंह में आएगी, दांत में आएगी, कुछ भी नहीं होगा। और इसका एक अच्छा सा डो लगाते हैं, यानी कि आटे को मारते हैं, आटा लगाते हैं, सब चीज़ों को आपस में मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा जो रिफाइंड डाला ना और जो बेसन डाला, उससे जो इसका खुश्कपन जो आएगा ना, पराठा खाते समय जब आप बाइट लेंगे तो दोस्तों आप विश्वास कीजिए बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो आप एक बार इस तरीके से, जैसे कि मैंने बताया है, आप बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि आपका पराठा कैसा बना। अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा, नहीं अच्छा लगे तो प्लीज़ वो भी बताइएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, kavita Desi Kitchen, please subscribe कर दीजिए। सभी से अनुरोध रहता है कि मेरा चैनल है kavita Desi Kitchen, उसको सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों अब डो हमारा बन के तैयार हो गया, उसको थोड़ी देर के लिए रख दिया था मैंने ढक के पाँच मिनट के लिए, और ये बहुत अच्छा सा बन के तैयार हो गया। तो एक बार फिर से हमने उसको मैश कर लिया पूरे आटे को फिर से, और एक एक गोल आप ले लेंगे पार्ट उसका, या लोई, आटे की लोई भी कहते हैं। एक आप गोला बना लीजिए पेड़ा जैसा और उसको बेल करके आराम से गोल गोल या तिकोना जैसा आपका दिल करे आप बना सकते हैं। मैंने गोल गोल बनाया है, आप चाहे तो इसको तिकोना भी बना सकते हैं। और तवे पे रख करके इसको सेकेंगे धीमी धीमी आंच पे। बस ये ध्यान रखना है कि इसको धीमी धीमी आंच पे बहुत अच्छे से सेकना है। बस वही इसकी कलाकारी है कि जो आपने अच्छे से सेका ना उसको, तो वो उसका हर चीज़ एकदम अच्छे से पक जाएगी, बहुत अच्छा घुमा घुमा कर। ये देखिए सारे आटे, सारे जो ये आपका एक साइड का इसमें चित्ती छोटी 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 सी आ गई ना, ये बस यही पहचान है कि आपका पराठा अंदर से बहुत अच्छे से पक गया है, जला नहीं है, पक गया है ना। ये देखिए कितना अच्छा सुनहरा सुनहरा सा पक गया। बस यही इसकी एक पहचान होती है कि आपका पराठा अंदर से बाहर से सब तरीके से पक गया। इसमें अंदर देखिए जब मैंने पेड़ा बनाया था इसका एक लोई का, तो उसमें कोई ऑयल नहीं लगा क्योंकि हमने ऑलरेडी पहले से ही ऑयल डाल रखा है, इसलिए। अब इसको आप चाहे तो देसी घी में सेकिए, चाहे तो रिफाइंड में सेकिए, चाहे तो सरसों के तेल में। हमने इसको सरसों के तेल में सेका है। सरसों का तेल इसलिए डाला क्योंकि जो कॉम्बिनेशन है ना, हमने आटे का बनाया, उसमें थोड़ा सा बेसन डाला, थोड़ा सा हल्दी डाला, थोड़ा सा, तो जब उसमें सरसों का तेल का पराठा सेकते हैं तो बहुत अच्छी सी सौंधी सौंधी खुशबू आती है। और बस इस पराठे को सेक सेक करके आप चाहो तो चटनी के संग खाइए, चाहे तो गुड़ के संग खाइए, या आलू टमाटर की सादी सब्जी जो बनती है ना दोस्तों, बिना मसाले वाली, वो भी बहुत अच्छी लगती है इसके संग। तो ये देखिए पराठे बन करके सब तैयार होते जा रहे हैं। अब हम आपको खिलाएंगे, दिखाएंगे, खुद भी खाएंगे। अब आप बताइएगा कि अगर ये बन करके अच्छे से तैयार हो गए हैं तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। और जो हमने बताया आलू टमाटर की सादी सब्जी है, तो अगर ये सब आपको अच्छा लगे मेरा चैनल kavita Desi Kitchen, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। कितने सरल तरीके से methi ka paratha बन के आपका तैयार हो गया है। और जितने चाहे उतने बना सकते हैं दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।